हर रोज प्रॉपरली लेक्चर्स को देखना एक प्रायोरिटी होनी चाहिए। रेगुलरिटी बहुत बहुत जरूरी है। अगर आप रेगुलर नहीं रहेंगे तो भैया फिर सिलेबस नहीं होगा। होता क्या है कि स्टार्टिंग में तो जोश होता है, दस पांच दिन बहुत जोश होता है, डेली सारे लेक्चर देख रहे हो, क्या आया पीडब्ल्यू ऐप पे, अरे देखते हैं, चलो देखते हैं, ठीक है ना। फिर हफ्ते के बाद वही आपकी हालत, देख लेंगे, रिकॉर्डेड तो है ही, शाम को देख लेंगे, रात को देख लेंगे, कल को देख लेंगे। ऐसा जैसे ही आप करते हो, हम तो रेगुलरली आपको दे रहे हैं, एक हफ्ते में छह लेक्चर मिल रहे हैं आपको फिजिक्स के, छह मिल रहे हैं केमिस्ट्री के, छह मिल रहे हैं मैथ्स के। इमेजिन करो अट्ठारह लेक्चर हर हफ्ते मिल रहे हैं। एक हफ्ता भी अगर आपने मिस कर दिया, एक हफ्ता भी अगर आपने मिस कर दिया तो अट्ठारह लेक्चर्स का backlog खड़ा हो जाता है। समझ रहे हो आप? अट्ठारह लेक्चर्स का backlog कैसे संभालोगे, कैसे संभालोगे? मुश्किल हो जाएगा। पर जितनी मेहनत आपको अभी डेली बेसिस पे करनी है उससे ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। और मेहनत में क्या करना पड़ेगा आपको, आपका जो सेल्फ स्टडी का टाइम है वो कटेगा। जहां पर आपको क्वेश्चंस खुद से बनाने के लिए आपको ज्यादा समय देना चाहिए था, आप वो समय काट रहे होगे, या अपनी खुशियों का समय काटोगे। जब बैठ के आप डब्ल्यू डब्ल्यू ई देख सकते थे, उस समय को काट के आपको जो है वो कहां देना पड़ेगा, वो देना पड़ेगा आपको backlog क्लियर करने के। अब जिस बच्चे ने ज्वाइन ही लेट किया है, अभी तो खैर दूसरी क्लास ही है, ठीक है ना, पर जो बच्चा लेट ज्वाइन करेगा वो भी तो कभी ना कभी लेक्चर देखेगा ना, ठीक है। तो स्टार्टिंग में पहले ही बता दे रहा हूं, जो बच्चा लेट ज्वाइन कर रहा है घबराए नहीं। मुझे पता है कि अगर आपने तीन हफ्ता या एक महीना लेट ज्वाइन करा होगा तो भैया फिर तो आपके ऊपर एक काफी बड़ा backlog जो है वो खड़ा हो गया होगा ऑलरेडी। सारे सब्जेक्ट को मिला दिया जाए तो लगभग चालीस पचास लेक्चर्स का backlog आपके ऊपर खड़ा हो जाएगा एक महीने के अंदर अंदर। कैसे निकालोगे उस backlog को? एक ही तरीका बेटा, आप एक प्लान बना लो कि मैं डेली बेसिस पर इतने लेक्चर्स एक्स्ट्रा देखूंगा। दूसरी बात, आप लेक्चर्स की स्पीड भी इंक्रीज कर सकते हो, मतलब आप इसको थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करके देख सकते हो। फास्ट फॉरवर्ड करने का मतलब क्या हुआ, आप 1.2x पे या 1.3x पे या 1.5x पे या 2x पे देख सकते हो, लेकिन स्पीड उतनी रखना जितने में आप कंफर्टेबल हो। केवल ये नहीं होता कि हाँ मैंने स्पीड तो बढ़ा दी और जो सर कह रहे हैं मुझे उनकी बात समझ में आ रही है, जो वो बोल रहे हैं वो मेरे, मेरे, मेरे कानों में घुस रहा है, मैं उनका लैंग्वेज इंटरप्रेट कर पा रहा हूं, इतना नहीं होता। एक कॉन्सेप्ट को ग्रास्प करने के लिए एक समय भी आपको देना पड़ता है।
अगर वही चीज मैं आपको कम समय में फटाफट जल्दी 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 बोल के बता दूँ तो मैं भी आपको वर्ड समझ में आ जाएँगे, उनका मीनिंग आप जब तक कॉम्प्रीहेंड करेंगे वो लेक्चर आगे चला जाएगा। ठीक है, तो स्पीड उतनी रखें जिसमें आप इजीली लेक्चर को कॉम्प्रीहेंड कर पा रहे हैं, सारी बातें आपको समझ में आ रही हैं और आप लेक्चर के साथ साथ आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। ठीक है, तो अगर आप लेट ज्वाइन भी कर रहे हैं, घबराना नहीं है, घबराना नहीं है। हर साल बच्चा, हर बार बच्चा हमसे पूछता है, हमने हमारा backlog खड़ा हो गया, हम क्या करें। जो बच्चा डे वन पे भी ज्वाइन करता है तो वो आलस होने के कारण कुछ समय में अपना ऊपर backlog खड़ा कर लेता है। ठीक है ना, तो backlog को निपटाना है तो प्लान से निपटेगा, ऐसे नहीं निपटेगा, प्लान से निपटेगा। और प्लान यही है, अब जिसका backlog खड़ा हो गया है उसको एक काम, वो एक काम और कर सकता है। काम क्या कर सकता है, वो पहले पीडीएफ पढ़ ले। आपको हर लेक्चर का पीडीएफ मिल रहा है तो वो पहले पीडीएफ पढ़ ले, पीडीएफ पढ़ ले, अच्छा ये बात समझ में आ गई, ये बात समझ में आ गई, ये बात समझ में आ गई, यार यहाँ पे डाउट आ रहा है, यहाँ पे डाउट आ रहा है, यहाँ पे डाउट आ रहा है, चलो चलते हैं देखते हैं। फिर खट से जाए, बस वो वाला सेक्शन देख और आगे बढ़ जाए, क्योंकि आप ड्रॉपर के स्टूडेंट हो। ठीक है ना। बट अगर आपको कह रहा मुझे समझ ही नहीं आ रहा है कि पीपीटी में, पीडीएफ में क्या लिखा हुआ है, फिर तो भैया आपको पूरा ही लेक्चर देखना पड़ेगा। सर स्पीड बढ़ाता हूँ लेकिन लेक्चर समझ नहीं आ रहा है, तो भैया स्पीड फिर आप बढ़ा नहीं सकते। फिर क्या कर सकते हो? फिर तो यही कर सकते हो कि भैया आप करो, कड़ी मेहनत करो, जिसे कहते हैं गधा मजदूरी, वो करो। दिन में बारह-बारह घंटे, पंद्रह-पंद्रह घंटे बैठ के लेक्चर्स देखो, यही रास्ता आपके पास बचता है। बहुत मेहनत लगेगी, करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ, अल्टीमेटली backlog पूरा हो जाएगा। तो आपको चाहे, अ, मतलब, हर एक स्ट्रेटजी सब पे काम नहीं करती, सबके लिए अलग स्ट्रेटजी होती है। कोई 1.5x पे भी कंफर्टेबल है, कोई 2x पे भी कंफर्टेबल है लेक्चर में, है ना भाई। और कोई तो भैया 1x पे उसके साथ फूल जाता है, सर समझ नहीं आ रहा है। <laughs> तो कोई गलत बात नहीं, जिसका जो 1x पे भी डिफिकल्टी फेस कर रहा है वो गलत बात नहीं। बट आपको ये रियलाइजेशन होना चाहिए कि मैं किस लेवल पर हूँ। ठीक है, अगर आपको खुद के लेवल का रियलाइजेशन हो गया, मेरा लेवल ये है, उसके हिसाब से स्ट्रेटजी अपनाओ और काम करो, कोई दिक्कत नहीं। अगर आपको पीडीएफ पढ़ के कुछ समझ में नहीं आ रहा है, पीडीएफ पढ़ा कुछ समझ में नहीं आ रहा, क्या करना है? पूरा लेक्चर देखना है। ठीक है ना। अगर आपको पीडीएफ पढ़ के सब कुछ समझ में आ रहा है तो क्या करना है? या तो लेक्चर देखो ही मत, सब कुछ समझ में आ गया पीडीएफ पढ़ के, या फिर टू एक्स पे करके फटाफट निकाल दो।
डेढ़ घंटे का लेक्चर फोर्टी मिनट्स में खत्म, फोर्टी फाइव मिनट्स में खत्म। आ रही है समझ में? तो टाइम सेव हो गया आपका, और आपने पूरा लेक्चर देख भी लिया, पीडीएफ भी पढ़ लिया, बात खत्म। आ रही है समझ में आपको? तो खैर ये तो रही कि भैया क्या करना है, backlog खड़ा नहीं करना है, रेगुलर रहना है, सारी बातें। इन्हें कहते हैं गुड हैबिट्स। क्या कहते हैं उनको? गुड हैबिट्स, ठीक है।